हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का एक बार फिर से मैं अखिलेश स्वागत करता हूं। और आज की class में हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कशन होगा क्लास 10th के छात्रों के लिए जो मध्य प्रदेश बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। और आज की class में हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का डिस्कस करेंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो होंगे वो अकॉर्डिंग टू ब्लूप्रिंट होंगे। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि जो क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। इन्हीं क्वेश्चंस में से आपको एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिल रहे होंगे। तो बेसिकली हम टोटल चार क्लासेस या पांच क्लासेस आपकी अभी स्टार्ट में लेंगे, जिसमें हम आपके जो ऑब्जेक्टिव पैटर्न के क्वेश्चंस होते हैं जो आपके तीस नंबर कवर करते हैं, जैसे फिल इन द ब्लैंक हो गया, मैच द कॉलम हो गया, ट्रू फॉल्स हो गया, है ना, चूज द करेक्ट हो गया, वन वर्ड हो गया। तो ये छह टाइप के जो क्वेश्चंस आपके होते हैं जिससे आपके तीस नंबर कवर होते हैं, वो तीस नंबर के बारे में आपसे हम डिस्कस करेंगे। और यकीन मानिए कि ये जो छह वीडियो हमारे बनेंगे, इन छह वीडियो में आपको एक वीडियो में लगभग पच्चीस क्वेश्चंस हम करवाएंगे। उन पच्चीस क्वेश्चन में से ही आपको वहां पर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये जो है ये चुनिंदा प्रश्न, ये चुनिंदा क्वेश्चंस हम लेकर आपके लिए आए हैं अकॉर्डिंग टू ब्लूप्रिंट दो हज़ार तेईस का जो आपका एग्जाम होना है उसके हिसाब से। तो आइए डिस्कस करते हैं हम प्रश्नों को और चीजों को। केवल हम ये नहीं कि आपको ऑप्शन टिक लगा के बताएंगे, बड़े बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। अगर एग्जाम में कुछ क्वेश्चन चेंज भी हुआ या डेटा चेंज हुआ तो भी आप उस प्रश्न को बेहतर तरीके से क्रैक कर जाएंगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं सबसे पहला प्रश्न, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न और पहला टाइप, चूंकि आप सभी को बहुत अच्छे से पता है कि आपकी जो एग्जाम बोर्ड की होनी है उस एग्जाम में उस एग्जाम में सबसे पहले जो छह प्रश्न आएंगे वो चूज द करेक्ट वाले आएंगे। तो हमारा आज का जो वीडियो रहेगा वो चूज द करेक्ट वाले प्रश्नों के लिए रहेगा। अगला जो वीडियो रहेगा वो रहेगा मैच द कॉलम वाला। इसी टाइप से आपके जो छह पार्ट होंगे उन छह पार्ट को अपन अच्छे तरीके से जिस जो कि तीस नंबर का होगा वो अपन कवर करेंगे, ठीक है। तो आइए डिस्कस करते हैं। और ये जो वीडियो है वो वीडियो हम जो बना रहे हैं ये वीडियो ऑन डिमांड है उन छात्रों के लिए जो रेवा गुर्जर स्कूल सनावद के इनके डिमांड पर ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो आप सभी छात्रों के लिए जो भी मध्य प्रदेश बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन सभी छात्रों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न आपके सामने है वो ये रहा, बड़ा सिंपल सा है। आप सभी चूंकि क्लास 10th में आपको सभी को आपकी class के टीचर ने बहुत अच्छे से पढ़ाया होगा, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर खुद भी दे सकते हैं। तो वीडियो को पॉज करके पहले आप खुद आंसर दें और अगर चीजें नहीं समझ आ रही है तो फिर मैं आपको सॉल्यूशन दिखाऊंगा। हर प्रश्न में यही होगा, हम डिस्कस कर लें किस तरीके से हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। आप वीडियो को पॉज करके पहले अपना आंसर लगा लें, उससे क्या होगा, उससे आप ये समझ पाएंगे कि क्या मुझसे ये प्रश्न बन पा रहा था या नहीं बन पा रहा था। अगर नहीं बन पा रहा है तो फिर होगा क्या कि जब मैं आपके सामने सॉल्यूशन रख रहा रहूं, रहूंगा तो आप चीजों को बेहतर क्लियर कर पा रहे होंगे। तो चलिए पहला प्रश्न आपके सामने सर ये रहा और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, है ना, इंपॉर्टेंट है।
पिछले सालों में भी बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो इस हिसाब से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए डिस्कस करते हैं। लिखा है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, दो नंबरों का जो गुणनफल है वो 32 है, ठीक है, and their LCM is 8 and their HCF will be. आपसे पूछा है एचसीएफ, एलसीएम आपको पता है, दो नंबरों का प्रोडक्ट पता है, तो आप सभी को बहुत अच्छे से पता होगा सर कि कोई भी दुनिया में दो नंबर हैं, अगर उन दो नंबरों का हम एलसीएम निकालें और एचसीएफ निकालें, ठीक है, मान लो कोई दो नंबर एक्स और वाई है, कुछ भी हो सकता है वहां पर, उन दोनों नंबरों का अगर हम एलसीएम निकालें और एचसीएफ निकालें तो हम क्या पाते हैं कि जिन दो नंबरों का हमने एलसीएम निकाला था उनका जो प्रोडक्ट होता है, उनका जो गुणा होता है, वो गुणा उन्हीं दो नंबरों के एलसीएम और एचसीएफ के गुणा के बरोबर होता है। ये आपको पता होना चाहिए बस, ठीक है। अब आप देखें, आपको दो नंबरों का प्रोडक्ट मतलब x multiply y जो है वो आपको दिया है 32, तो मैंने यहां पर रख दिया सर x multiply y हो गया सर 32, बोलो हाँ या ना, क्लियर इतनी चीजें। फिर कहा है कि सर एलसीएम कितना दिया 8, तो जहां एलसीएम है वहां पर हमने लिख दिया 8, और हमें क्या निकालना है सर, हमें निकालना है एचसीएफ। आप सभी को पता है कि 8 जो है वो मल्टीप्लाई में है, अगर इधर आएगा तो डिवाइड में आएगा, तो h का मान कितना हो जाएगा सर, 32 के बटे में आ जाएगा 8, तो h का मान हो गया आठ चौक बत्तीस, मतलब आपका जो एचसीएफ आ जाएगा वो कितना आ जाएगा 4, तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो गया, बरोबर है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखो, वीडियो पॉज करो, सॉल्व करके देखो, फिर मैं डिस्कस करना हूं। तो I hope कि आपने वीडियो पॉज करके देखा होगा। उम्मीद है आप अपने टीचर की बातों को बहुत अच्छे से मानते होंगे और उसी तरीके से मेरी बातों को भी सुन रहे होंगे और मान रहे होंगे कि वीडियो पॉज करके पहले सॉल्व किया होगा, then आप वीडियो प्ले कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. आप मेरी बातों को इतने गौर से ध्यान से सुन रहे हैं और यकीन मानिए कि अगर आप अगले 5 वीडियो हमारे कंटिन्यू देखते हैं और चीजों को समझते हैं तो आपके जो 30 नंबर होंगे ऑब्जेक्टिव के, उसमें से आपका एक नंबर भी नहीं कट रहा होगा। और इन 30 क्वेश्चंस में अगर आप 100% स्कोर कर गए, तीन प्रश्न जो 30 प्रश्न होंगे इनके 30 नंबर अगर आप ले आए तो आपके दूसरे प्रश्न जो होंगे जो ऑब्जेक्टिव नहीं होंगे उनमें भी आपको बेनिफिट मिल रहा होगा। कई जगहों पर आप चीजों को समझ रहे होंगे और उन क्वेश्चंस को भी क्रैक कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए, तो अगला सवाल आपके पास है the sum of roots of the quadratic equation, ठीक है। सबसे पहले डिस्कस करें क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है। सर ऐसी इक्वेशन जिसमें डिग्री 2 हो, जिसमें वेरिएबल की पावर 2 हो, मैक्सिमम पावर 2 हो, उसको हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जैसे कि ये रहा, ठीक है। बट यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूज आपको किया गया है। नॉर्मली जो जनरल फॉर्म होता है ना सर, वो क्या होता है, जनरल फॉर्म होता है a x square plus b x plus c equal to zero. और उस केस में हम बोलते हैं कि sum of roots, sum of roots alpha plus beta जो होगा वो होगा माइनस बी बाय ए, ठीक है। बात को समझना मेरी, अगर जनरल फॉर्म ये है ना तो alpha plus beta minus b by a होता है, बरोबर है। अच्छा बी क्या होता है सर, बी जो होता है वो एक्स का कोफिशिएंट होता है और ए जो होता है वो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है। कोफिशिएंट मतलब होता है गुणांक, मतलब गुणा में।
ठीक है, चलिए तो अब हम यहाँ डिस्कस करेंगे। अभी इसने क्या किया, इक्वेशन को चेंज कर दिया है। क्या चेंज किया देखिए, इसने इक्वेशन लिखा है x square plus c x plus b equal to zero. That means जहां पहले बी आता था अब वहां पर सी आ रहा है, अब वहां पर सी आ रहा है। तो आपसे पूछा है सम ऑफ रूट्स, तो आप खुद बोलो हाँ भाई हाँ, हमें पता है कि sum of roots minus b by a होता है, पर अगर आपने माइनस बी बाय ए, अच्छा मान लो यहां पर ऑप्शन होता भी एक, मैं लिख देता हूं, आप उलझ जाओगे, minus b by a option होता भी, तो क्या आप इसको लगा देते? अगर आप इसको लगाते तो आपका आंसर गलत था। हालांकि alpha plus beta minus b by होता है, पर वो किस केस में होता है, जब इक्वेशन इस फॉर्म में हो। बट आपको उसने इक्वेशन ही बदल के दे दी है तो बी बाय ए का वैल्यू जो होगा वो कुछ और होगा। अब क्या होगा देखो, देखो अगर हमें पता है माइनस बी बाय होता है, पर चूंकि, चूंकि यहां पर क्या है, बी की जो वैल्यू है, बी की जगह पे जो वैल्यू है वो क्या हो गई है, सी हो गई है। तो आपको बी की जगह क्या पुट करना पड़ेगा, बी की जगह पुट करना पड़ेगा सर सी। बी की जगह क्या पुट करना पड़ेगा, सी। ठीक है, बी की जगह क्या पुट करना पड़ेगा, सी पुट करना पड़ेगा। और ए का वैल्यू क्या है सर, यहाँ ए का वैल्यू तो ए है, बट यहाँ ए का वैल्यू वन है, तो वन अपॉन में आ जाएगा। That means आपका आंसर हो गया माइनस सी। आप बात को समझ पा रहे हैं मेरी क्या कहना चाह रहा हूं? अल्फा प्लस बीटा इस केस में होगा माइनस सी। एक बार और रिपीट करते हैं, ठीक है सर, हमें पता है अल्फा प्लस बीटा जो होता है वो माइनस बी बाय ए होता है, माइनस, पर यहां पर जो बी का वैल्यू है वो सी है, तो minus b by a, a का वैल्यू वन है तो ए, तो आपका आंसर हो गया माइनस सी। हाँ या ना, ठीक है, बरोबर है। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं सर। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, समझिएगा। अगला प्रश्न आपका जो है ये आपकी स्क्रीन पर है, वॉइस आपको बहुत अच्छे से क्लियर आ रही है, वीडियो बहुत अच्छे से विजिबल हो रहा है। चलिए, तो लिखा है ऑल स्क्वायर, सारे जो स्क्वायर होते हैं same, similar, congruent, all of this, ठीक है। तो यहां पर बड़े ध्यान समझना चाहिए कि सारे के सारे स्क्वायर सेम, सेम मतलब समान। अच्छा समान तो हम लगा नहीं सकते सर, ठीक है, क्योंकि भाई स्क्वायर बड़ा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है, तो बड़ा और छोटा तो फिर समान कैसे होगा? ये बड़ा है ये छोटा है, ठीक है, ये भी स्क्वायर है और ये भी जो है स्क्वायर है, दोनों के दोनों स्क्वायर हैं, बट ये छोटा है ये बड़ा है, ठीक है। ऑल स्क्वायर, चाहे वो बड़ा हो चाहे छोटा हो, क्या समान होते? नहीं होते सर, बड़ा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है, समान कैसे हो सकते हैं? सिमिलर, सिमिलर का मतलब होता है सारे के सारे स्क्वायर जो होते हैं वो एक जैसे होते हैं, सारे के सारे जो स्क्वायर होते हैं क्या वो एक जैसे होते हैं? सिमिलर। अच्छा सिमिलर क्या होता है? कॉन्ग्रुएंट। इसको अगर अपनी भाषा में समझे ना, रद्दी लैंग्वेज में अगर हम समझे तो हम ये कह सकते हैं सिमिलर मतलब एक जैसा, एक जैसा। जैसे एग्जाम्पल के लिए पिता और पुत्र, father and son, father and son. जैसे हम कहते हैं ना कि ये जो लड़का है ये अपने पापा जैसा दिखता है, हाँ तो पापा जैसा दिखता है सर, पापा के बराबर नहीं है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि पापा जैसा दिखता है, एक छोटा एक बड़ा है, पर दिखते डिट्टो सेम है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं सिमिलर। कॉन्ग्रुएंट क्या होता है सर? कॉन्ग्रुएंट समझ सकते हो राम और श्याम, राम और श्याम जुड़वा, कॉन्ग्रेंट का मतलब होता है जुड़वा। यहाँ पर एक जैसे दिखने के साथ साथ, एक जैसे दिखने के साथ साथ दोनों ने बरोबर भी होना चाहिए तो वो कॉन्ग्रेंट होगा। पर क्या सारे स्क्वायर बरोबर होते हैं? बिल्कुल भी नहीं होते। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो ये होगा कि सारे के सारे स्क्वायर सिमिलर होते हैं, पिता और पुत्र की तरह तो पक्का पक्का होते हैं। तो आपका जो आंसर हो गया वो हो गया सिमिलर, ऑप्शन बी। सारे के सारे स्क्वायर जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, पर दिखेंगे एक जैसे square, all sides are equal, ठीक है। एक पापा होगा तो एक बेटा होगा, ठीक है, जुड़वा हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, मतलब कॉन्ग्रेंट हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो कंफर्म जो आंसर होगा वो क्या होगा? सिमिलर होगा। क्लियर है आपको? चलिए अगला सवाल देखिए sir, the triangle form by the side 8, 15, 17 centimetre will be. वो कह रहा है कि अगर हम ऐसा एक ट्रायंगल बनाएँ तो वो ट्रायंगल क्या कहलाएगा? तो आप खुद समझे, एक साइड 15 है, एक 8 है, एक 15 और एक 17 है, ठीक है। आइसोस्केल ट्रायंगल क्या होता है? आइसोस्केल का मतलब होता है ऐसा ट्रायंगल जिसमें दो साइड इक्वल हो, दो बरोबर होनी चाहिए। क्या इसमें दो बरोबर है? नहीं है, तो ये ऑप्शन तो आपका हो गया गलत। दूसरा है राइट एंगल ट्रायंगल। अच्छा, राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या होती है सर? किसी भी समकोण त्रिभुज में राइट एंगल क्या होता है? समकोण हिंदी में बोलते हैं। तो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में, ठीक है, हाइपोटेनस सबसे बड़ी साइड होती है। तो यहाँ पर बड़ी साइड कौन सी हो गई सर? 17 हो गई। कौन सी हो गई? 17, ठीक है। बाकी की दो बची है, तो ये 8 और ये 15। तो अगर, अगर भाई ये तीनों राइट एंगल ट्रायंगल की साइड है तो फिर सर परपेंडिकुलर और बेस का अगर हम स्क्वायर करें, इसका भी स्क्वायर करें और इसका भी स्क्वायर करें, तो ये इसके बराबर आना चाहिए। इन दोनों का जो सम है वो 17 के स्क्वायर के बराबर आना चाहिए। पाइथागोरस ने क्या कहा है? Perpendicular square plus base square equal to hypotenuse square, हाँ या ना? तो आपको इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। तो आप देखेंगे कि सर इसका स्क्वायर हो जाएगा 64, हाँ या ना? इसका स्क्वायर हो जाएगा 225। अगर 225 और 64 को हम जोड़ेंगे तो सोचो क्या आएगा सर, 9, यहाँ कितना हो गया 8 और यहाँ हो गया 2। और अगर, अगर हम इसको माने 17 का स्क्वायर, तो 17 का स्क्वायर क्या होता है सर? ये भी 289 होता है। That means पक्का पक्का परपेंडिकुलर और बेस का जो स्क्वायर है वो हाइपोटेनस के स्क्वायर के बराबर है। That means ये पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो कर रहा है। इसका ये मतलब हुआ कि सर पक्का पक्का ये राइट एंगल ट्रायंगल है। बोलो हाँ या ना, ठीक है, बरोबर है सर, वेरी गुड, एक्सीलेंट। अब आगे भी ऑप्शन चाहो तो देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। Isosceles right angle triangle, sir isosceles भी और राइट एंगल, अच्छा ये राइट एंगल तो है पर आइसोस्केल है ही नहीं, तो ये ऑप्शन तो हो गया गलत। इक्विलेटरल, इक्विलेटरल मतलब तीनों ट्रायंगल तीनों साइड इक्वल होनी चाहिए, यहाँ इक्वल भी नहीं है। मैं कह रहा हूं ना सर, इसको सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है, आप बिना सॉल्यूशन के इसका टिक लगा सकते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल होगा, क्योंकि आइसोस्केल तो है ही नहीं, कंफर्म। इक्विलेटरल तीनों साइड इक्वल होनी चाहिए, इक्वल भी नहीं है, तो आपको सॉल्व तो ही ना करना है, बचा हुआ ऑप्शन ही सही होगा सर, खत्म ही हो गई बात। तो आपका टाइम आप चाहो तो बचा सकते हो ऑप्शन एलिमिनेट करके, आपको आंसर नहीं लाना है, आपको केवल ये देखना है कि कौन से आंसर गलत है, जो बच जाएगा वही सही हो गया, बरोबर है। चलिए अगला सवाल देखिए सर, क्वेश्चन नंबर फाइव बोला है tangent of a circle drawn from external point will be, tangent of a circle drawn from the external point will be. अब आप सोचो सर्कल, हमने एक सर्कल ड्रॉ किया सर, ठीक है, और क्या किया सर, इसमें एक एक्सटर्नल पॉइंट लिया, एक एक्सटर्नल पॉइंट लिया और इस एक्सटर्नल पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। टेंजेंट, टेंजेंट का मतलब होता है जो टच करके निकल जाए, टेंजेंट मतलब जो टच करके निकल जाए, आर पार ना हो जाए, ठीक है। और जहां पर वो टच करती, वो टच वाला पॉइंट होता है पॉइंट ऑफ Contact, इसको क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ Contact. इस पॉइंट को हम सर कहते हैं पॉइंट ऑफ Contact, बरोबर है, ठीक है, पॉइंट ऑफ Contact. अब क्या कह रहा है ये कि tangent of circle drawn from the external point will be perpendicular, parallel, equal, none of this. Tangent of circle drawn from the external point will be, यार जो टेंजेंट होती है किसी एक्सटर्नल पॉइंट से वो क्या होती है, सर्कल को केवल टच करके निकलती है। तो यहां तो देखा जाए तो एक भी ऑप्शन सही नहीं दिख रहा है, तो आप क्या बोलोगे, नन ऑफ this, ठीक है। एक चीज, एक चीज, एक चीज देखना, टेंजेंट्स बोला है भाई, my mistake, tangents मतलब दो टेंजेंट, एक टेंजेंट हमने इधर खींच दी और एक इधर भी तो खींच सकते हैं सर, दो टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं। हाँ, अब आपका आंसर आ जाएगा सर, मान लीजिए ये एक्सटर्नल पॉइंट पी है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो यहां पर हमेशा ये टेंजेंट बरोबर होती है, मतलब पी ए और पी बी दोनों बरोबर होंगी। तो आप कह सकते हैं कि किसी भी बाहरी बिंदु से, किसी भी बाहरी बिंदु से सर्कल पर अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करें तो दोनों की दोनों टेंजेंट जो होगी वो दोनों टेंजेंट क्या होगी, आपस में इक्वल होगी। तो आप यहां पर आंसर देंगे sir equal, option C is correct answer, बरोबर है। चलिए अगला सवाल देखिए सर, नेक्स्ट आपके सामने ये रहा, ठीक है, chapter number three pair of linear equation का प्रश्न है, बहुत ही अच्छा है और आप चीजों को समझेंगे। दो इक्वेशन आपको दिए, A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two. Unique solution कब होता है सर, यूनिक सॉल्यूशन कब होता है? तीन चीजें होती है, A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two. मैं ये कह रहा हूं कि कभी भी इन दोनों इक्वेशन में इनका रेशो और इनका रेशो अगर बरोबर नहीं हो, A one upon A two और B one upon B two का रेशो बरोबर नहीं हो, अगर इनका रेशो बरोबर नहीं हो तो हम कहेंगे यूनिक सॉल्यूशन होगा। यूनिक मतलब अद्वितीय, यूनिक सॉल्यूशन होगा, ठीक है। बट, बट अगर मान लीजिए, है ना, इनका रेशो अगर बरोबर नहीं हो, परंतु अगर इनका रेशो बरोबर हो जाए, एक कंडीशन तो ये हो गई, ठीक है। बट मैं दूसरी कंडीशन दे रहा हूं कि अगर, अगर मान लीजिए ये रेशो बरोबर हो, ये बरोबर हो और ये बरोबर नहीं हो, ये भी हो सकता है। या फिर तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि तीनों के तीनों रेशो क्या हो, आपस में बरोबर हो। सर तीनों रेशो जो हैं वो आपस में क्या होंगे, बरोबर होंगे, बस यही कंडीशन हो सकती है। तो सबसे पहले हमें चेक करना है A one upon A two और B one upon B two. अगर ये बरोबर नहीं है, अगर ये बरोबर नहीं है तो भाई पक्का पक्का यूनिक सॉल्यूशन होगा, हाँ या ना। पर अगर ये बरोबर है, अगर ये बरोबर है तो फिर तीसरा देखना है आपको, C one C two, C one C two, क्या ये बरोबर है या नहीं है। अगर बरोबर नहीं है तो आप कहेंगे, आप कहेंगे नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन, इसका एक भी उत्तर नहीं होगा, ठीक है। आप क्या कहेंगे, नो सॉल्यूशन। और अगर तीनों के तीनों बरोबर है तो इसका मतलब ये हुआ कि दोनों इक्वेशन दो नहीं वो एक ही है, वो दोनों इक्वेशन दो नहीं वो एक ही है, और जब दोनों इक्वेशन एक ही है तो इसका मतलब लाइन एक ही बनेगी, एक के ऊपर एक आएगी। तो यहां पर हो जाएगा infinite many solution, infinite many solution, ठीक है, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन, बरोबर है सर। तो अभी हम ये देख रहे हैं कि यहां पर इसने कहा है कि यूनिक सॉल्यूशन होना चाहिए, तो कंडीशन क्या होगी सर, यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन ये रही, A one upon A two बराबर नहीं होना चाहिए B one upon B two, that means option B is correct answer, ठीक है सर, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। The discriminant, सबसे पहले तो सर चूंकि आप class 10th में उम्मीद है बहुत अच्छे से पढ़े होंगे, चीजें आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई गई होगी और आपने बहुत अच्छे से चीजों को लर्न किया होगा, समझा होगा कॉन्सेप्ट को। तो डिस्क्रिमिनेंट जैसे ही मेरे दिमाग में आया तो मैंने कहा discriminant is equal to what, B square minus four A C, ठीक है, B square minus four A C, इसी को बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। हिंदी में बोलते हैं सर इसको विविक्त कर, माना कि इंग्लिश मीडियम के, बट आपको हिंदी पता होनी चाहिए साहब, ठीक है। तो discriminant is equal to B square minus four A C, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, ये कह रहा है कि the discriminant of the quadratic equation is zero, वो कह रहा है कि जो d है ना इसका वैल्यू जीरो है, d का वैल्यू क्या है, जीरो है। तो then the quadratic equation has, तो इसके कितने क्या होंगे, रियल रूट होंगे, है ना, डिस्टिंक्ट रियल रूट होंगे, इक्वल रियल रूट होंगे। तो आप एक बात को समझें, जब भी d बराबर जीरो होगा, मेरी बात को ध्यान समझना, x बराबर होता है minus b plus minus root of b square minus four A C upon में टू ए। सबको ये फार्मूला पता होगा, श्रीधराचार्य साहब जी का फार्मूला ये सबको पता होगा, ठीक है ना। तो आप सोचो अगर, अगर साहब ये जीरो हो गया, डी यही है, ये जीरो हो गया, तो फिर इस प्लस माइनस का रोल ही नहीं रहेगा, और जब प्लस माइनस का रोल नहीं रहेगा, ये जीरो हो गया, तो किसी नंबर में प्लस करो या माइनस करो, जीरो चाहे प्लस करो, जीरो चाहे माइनस करो, उत्तर तो एक ही आना है। तो इस केस में एक बात तो पक्की है कि जो दो एक्स के आंसर आते हैं, एक्स के दो दो मान आते हैं, वो दोनों के दोनों जो होंगे वो क्या होंगे, बराबर होंगे। एक्स का पहला मान और एक्स का जो दूसरा मान होगा वो दोनों के दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। मतलब अल्फा इक्वल टू क्या होगा, बीटा होगा, that means roots equal होंगे। ये तो पक्का हो गया सर, पक्का पक्का रूट्स इक्वल होंगे। और, और क्या होगा, रियल होंगे। सर रियल किसको बोलते हैं, रूट के अंदर माइनस वैल्यू नहीं होनी चाहिए। सर यहां तो रूट ही गायब हो गया, तो रूट के अंदर माइनस कहां से आएगा। इमेजिनरी किसको कहते हैं, डिस्टिंक्ट किसको कहते हैं। रूट्स अगर रूट के अंदर कहीं रूट के अंदर आपको माइनस साइन दिख जाए ना, इसका मतलब काल्पनिक नंबर इमेजिनरी है, पर यहां तो रूट ही गायब हो गया, तो रूट्स रियल होंगे और इक्वल होंगे, ऑप्शन बी है ना, रियल होंगे और इक्वल होंगे। डी अगर जीरो हो तो रूट्स रियल होंगे और इक्वल होंगे। अब इसको याद रखने का तरीका है, अगर मैं कहूं मेरी जेब में पैसे नहीं है, तो ये हो सकता है, रियल बात है, ठीक है। मतलब डी अगर जीरो हो तो ये रियल हो सकता है, तो आप रियल लगाओगे। बट डी अगर जीरो से बड़ा हो, जीरो से बड़ा मतलब दो चार आठ दस कुछ भी, मैं कहूं मेरे पास दस रुपए हैं तो भी ये हो सकता है, मेरे जेब में दस रुपए हो सकते हैं। बट अगर साहब मैं कह दूं डी जीरो से छोटा है, जीरो से छोटा मतलब माइनस में, अगर मैं कह दूं मेरी जेब में माइनस दस रुपए पड़े हैं तो क्या ये रियल है? बिल्कुल भी नहीं सर, माइनस दस जेब में कैसे हो सकते हैं? तो ये दोनों कंडीशन तो रियल वाली होती है, जीरो होना या जीरो से ज्यादा रुपए होना आपके जेब में ये पॉसिबल है, मतलब ये रियल है। बट अगर मेरे को मेरी जेब में माइनस दस रुपए है तो माइनस के दस कैसे दिखेंगे साहब? तो ये कल्पना है, कल्पना मतलब ये इमेजिनरी है, ये क्या है? इमेजिनरी। तो आपको ये समझना है कि जब भी डी का मान, डी का मान जो है वो नेगेटिव आए, माइनस में आए, जीरो से छोटा है, माइनस मतलब जीरो से छोटा ही हुआ ना साहब, तो इमेजिनरी होंगे। और अगर माइनस वाला नहीं है, कुछ भी हो दूसरा, तो रूट्स रियल होंगे, हाँ या ना? चलिए, तो ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं साहब, द सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होगा? तो कह रहा है कि ये इक्वेशन है सर, यहां x का क्या मान रखें ताकि आंसर जीरो आए। सर माइनस वन रखने पर तो जीरो नहीं आएगा, तो ये तो गलत हो गया। सर यहां अगर मैं जीरो रख दूं तो वन का स्क्वायर वन आएगा, तो भी जीरो नहीं आएगा, ये भी गलत हो गया। पर अगर यहाँ वन रखते हैं तो वन माइनस वन का होल स्क्वायर, जीरो का होल स्क्वायर और जीरो का तो जीरो आएगा, मतलब ये ऑप्शन आपका सही जा रहा है। तो option C is correct answer. X का ऐसा मान यहां रखो, एक्स की कौन सी वैल्यू इनमें से, एक्स की कौन सी वैल्यू यहां रखें, एक्स की कौन सी वैल्यू यहां रखें ताकि आंसर क्या आ जाए, जीरो आ जाए। तो ऑप्शन सी में वन वन, चाहे एक वन रखो दूसरा रखो, एक ही बात। यहां वन रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो आंसर जीरो आएगा। दैट मीन्स ये इसके रूट्स हैं। बोलो हाँ या ना, क्लियर इतनी बात। चलिए अगला प्रश्न देखिए सर, अगला जो है प्रश्न नंबर नौ, the first term and the common difference of an AP. आपको एक एपी दिया है, उसमें आपको फर्स्ट टर्म पूछा है और कॉमन डिफरेंस पूछा है, ठीक है। The first term and the common difference on AP. यार बेटा फर्स्ट टर्म क्या होती है, ये शुरू की थ्री बाई टू, तो यहां पर तो first term three by two है, ये गलत हो गया और ये गलत, क्योंकि माइनस वाला थोड़ी ना है, फर्स्ट टर्म तो प्लस का थ्री बाई टू है, फर्स्ट टर्म में क्या लिखा है प्लस थ्री बाई टू, तो दो उत्तर तो आपके ऐसे ही गलत हो गए। तुक्का भी मारो तो ये मत मानना, क्योंकि पहली पद, पहला पद फर्स्ट टर्म जो है वो प्लस वाली है, इसने माइनस में लिख दिया। अब बचे दो, आप ये देखो कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं सर, कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, A one A two. Sir दूसरे वाले पद में से पहले वाले को माइनस करेंगे, यहां दूसरा पद क्या है वन बाई टू है ना, उसमें से माइनस करेंगे पहले पद को थ्री बाई टू को, है ना, तो वन बाई टू में से थ्री बाई टू माइनस होगा तो आंसर आएगा ये टू वन माइनस थ्री, बोलो हाँ या ना। तो वन माइनस थ्री मतलब माइनस टू अपॉन में टू, आंसर कितना आ गया माइनस वन। पर मेरे भाई मेरे दोस्त, आप लोग इतनी माथापच्ची क्यों कर रहे हो? एग्जाम में आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप खुद सोचें, वन बाई टू का मतलब होता है सर आधा, बोलो हाँ या ना, और थ्री बाई टू का मतलब होता है डेढ़। यार बेटा एक में से डेढ़ घटाओगे तो माइनस का एक उत्तर आएगा, है ना। आप डेढ़ में से एक घटाओ, ठीक है, सॉरी डेढ़ में से आधा घटाओ, डेढ़ में से आधा घटाओगे तो क्या बचेगा एक, पर चूंकि डेढ़ माइनस का है, बड़ा चिन्ह माइनस का है, तो आंसर माइनस में आएगा। तो ओरली आंसर आ सकता था सर, ओरली आ सकता था, ये सब करने की रिक्वायरमेंट आपको नहीं थी सर।
आधे में से कितना घटाना है? डेढ़, मतलब घट रही बड़ी वैल्यू, माइनस का चिन्ह बड़ा है तो उत्तर माइनस में आएगा, उत्तर माइनस में आएगा तो ये आपका गलत हो गया, क्योंकि ये तो प्लस है, तो ये सही उत्तर हो गया, सॉरी ये प्लस में, तो आपका सही उत्तर कौन सा हो गया? ए ऑप्शन, क्योंकि डी जो आपका प्रथम पद है वो माइनस का प्लस का है और जो सेकंड पद है वो माइनस आना चाहिए। तो आप बिना सॉल्यूशन के फिर इसका आंसर दे सकते हैं, सर पहला जो है वो प्लस का आना था ए, और जो कॉमन डिफरेंस है वो माइनस का आना था। तो आप आंसर नहीं भी लाओगे तो भी पता चल जाएगा, सर एक ही उत्तर ऐसा है जिसमें पहली टर्म प्लस की दूसरी माइनस की है, ठीक है, पहली टर्म प्लस की और दूसरी माइनस की होनी चाहिए, खत्म, ठीक है। आज की class का दसवां सवाल और आखिरी सवाल, हम इस टॉपिक को दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, एक ही दिन में चीजें आपको हजम नहीं हो पाएगी, तो आज की class में हम केवल दस प्रश्न देख रहे हैं। अगली class में अगर आपकी डिमांड रही तो कमेंट में लिखना ऑन डिमांड वीडियो फिर से आपके लिए लेकर आएँगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपके एग्जाम से पहले पहले आपके तीस नंबर और हो सका तो आगे के प्रश्न भी जो आपके डाउट्स होंगे वो आप हमें कमेंट में भेजें, तो हम आपके साथ उन प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेनेशन करेंगे ताकि आपको एग्जाम में किसी तरीके से कोई आपत्ति या कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो आज की class का लास्ट प्रश्न हम आपका ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर, ठीक है। तो बताएँ आंसर क्या है और बताएँ क्या लॉक कर दें आपके आंसर को। चलिए, तो the ratio of the circumference and diameter, sir circumference और डायमीटर का जो रेशो होता है ना उसको पाई कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पाई। उसको क्या कहा जाता है? पाई। एक बार फिर से देख लेते हैं, चलिए। सरकमफेरेंस, <clears throat> ये एक सर्कल है, ये कह रहा है कि इसकी सरकमफेरेंस मतलब ये जो बाउंड्री है इसका सबको पता है सर, सरकमफेरेंस जो होती है वो कितनी होती है बाबा? टू पाई आर होती है। तो कह रहा है कि सरकमफेरेंस और डायमीटर का जो रेशो होगा वो क्या होगा? तो मैंने लिखा टू पाई आर, सरकमफेरेंस क्या होती है? टू पाई आर, और डायमीटर क्या होता है सर? डायमीटर टू आर होता है। कितना होता है? टू आर. तो टू आर से अगर आप इसको डिवाइड कर देंगे आर को तो आंसर आपके पास आएगा पाई। आंसर क्या आएगा? पाई आंसर आएगा। तो पाई बाय वन, पाई में वन होता है, बटे में तो वन होता है, तो आपका सही आंसर हो गया पाई बाय वन। ठीक है, प्रश्न कैसे थे साहब? अच्छे लगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस थे, चुनिंदा प्रश्न थे, आपके ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग थे। तो आप लोगों को इसका अगर नोट्स चाहिए तो ये नोट्स आपको उड़ान डिजिटल ऐप एप्लीकेशन आपको उड़ान डिजिटल का मिल जाएगा, वहाँ पर आपको ये देखने को, ये देखिए ये लोगो दिख रहा है आपको, इस टाइप से प्ले स्टोर पर एक ऐप आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाएँ, ये जो मैंने क्वेश्चंस करवाए इसका पीडीएफ वहाँ से मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसका पीडीएफ नोट्स कहाँ से मिल जाएगा? वहाँ से मिल जाएगा। तो आप उड़ान डिजिटल ऐप डाउनलोड करें, वहाँ पर आपको अगले वीडियोस भी मिल जाएँगे और पीडीएफ भी मिल जाएगा। पर मेरी रिक्वेस्ट आपसे है कि इन वीडियोस को यूट्यूब पर देखें और अपने सभी दोस्तों को जो तैयारी कर रहे हैं, आप अगर उनका हित चाहते हैं तो उन्हें ये वीडियो शेयर करें, और आप अगर शेयर करेंगे, आपका प्यार अगर हमारे साथ बना रहा तो आगे भी हम आपको बेहतरीन तरीके से कंटेंट प्रोवाइड करवाएँगे। और आज आप 10th में, जब आप इलेवेंथ में जाएँगे तो इलेवेंथ में भी हम आपके साथ खड़े होंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। इसके साथ बहुत बहुत धन्यवाद, आपने एंड तक मेरी बातों को इतने प्रेम से, इतने शांति से सुना, थैंक यू, ठीक है।